तो हमने यहाँ यह संकर्प लिया है कि अब यहाँ हमारे आने वाली पीड़ी सिक्षीत और मजबूत होगी इसके लिए मॉडल स्कूल, उत्रिस्विद्दाले, बेहतरिन कॉलेज, नए मेडिकल कॉलेज, इंगिनिरिंग कॉलेज, अस्तापित करने की कार्योजना बनाई है अभी तो आपके यही नवाड इसी, जहां हम लोग यह कारिकरम कर रहे हैं इसी के बगल में आप लोगों का आज एक डिगरी कॉलेज के सिलेनाज भी होना है, जो लगवाड 25 करोड से अधिक का बनेगा, जो हमारे आजर निये जगरनात मातो जी का सपना था, हम आज उसका नियू रखने यहां आए हैं और बुकारो जिला सुरू से ही सिच्छा के चेतर में अगरीनी जिला रहा है, आज धीरे धीरे उन सब में परिवर्टन भी कर रहे हैं, अभी आपके गोमिया में भी एक डिगरी कॉलेज बन कर तयार हो चुका है, आप उसमें पढ़ाई, लिखाई करना है, आज उस गोमिया का डिगरी कॉलेज का भी आज यहीं से उधगाटन हो रहा है, एक डिगरी कॉलेज उधगाटन हो रहा है, दूसरा डिगरी कॉलेज का सिले नास हो रहा है, तो कई ऐसी चीज़ें नावाडी में कई सारी योजना आज यहां से सिलेन्यास उद्गाटन हो रहे हैं आपको मन से बताया हो गया है बगल में कई सिलापट भी आपको दिखाया गया है बहुत जल्द वो सब सिलापट अपने अपने जगवों पर अपना काम जहां सुरू होना है वहां लग जाएगा और जहां उद्गाटन होना है वहां लग जाएगा महिला कॉलेज हो बच्चों का पहली क्लास से लेकर के डिगरीज तक का व्यवस्ता हम लोग कर रहे हैं तो कई चीजे हैं आज यहां पर लगबग दस हजार लोग यहां उपस्तित हैं जिनको आज सरकार के द्वारा बिभिन योजनाओं से जोड़ा जाएगा कुछ महिला देदी लोग यहां आकर के अपनी बातों को रखा कुछ नौजवान भी यहां आकर अपनी बातों को रखा सुनकर मुझे बहुत खुशी भी कम से कम आप लोग सरकार जो योजना बनाती है वो आपके लिए योजना बनाई है आप हाथ दिजिए सरकार आपको दोनों हाथ से पगड़कर अपने पहरों पर खड़ा होने का रास्ता दिखाएगी आप आगे बढ़िये तो सही आप एक कदम बढ़ियेगा तो चार कदम सरकार आपके साथ आगे बढ़ेगे इस सोच के साथ सरकार चल रही है आज दस हजार महिलाओं के बीच में लगबग 56 करोर रुपया का परिसमपत्ति बटना है किसी को स्कॉर्पियो बटना है किसी को टिम्पू बटना है किसी को ट्रेक्टर बटना है सेल्फ हेल्फ ग्रूप को हमारे महिलादिदियों को रासी बिलने है कई ऐसी चीज़े आज सरकार गाओं के लिए सहर के लिए छोटे छोटे कस्वे के लिए कई योजनाई चला रही है मुकमंत्री मुकमंत्री रोजगार योजना के माद्यम ससो रोजगार आप खड़ा कर सकते हैं पचास हजार से लेकर के पच्चीस लाख रुपया तक का आपको सरकार लोन दे रही है आप अपना कारी योजना बनाए अपना अपना गारी का मालिक बन करके उसको चलाएगा और कभाएगा परिवार का पेट पाले आत्मे हुनर है तो किसी के पास डोगर के हो आप मालिक बनके काम करें सरकार की ये सोच आप रासन दुकान खोलना चाहते हैं रासन दुकान के लिए सरकार मदद करती है आप नाई का दुकान चलाना चाहते हैं महिला ब्यूटी पार्लर चलाना चाहती है उसके लिए भी सरकार आर्थिक साहिता दे रही है जूता, चपल, कपड़े का दुकान, होटल, रेस्टुडेंट और आज के लिए गावधियाद में टेंट हाउस का काम बड़ी जोरों से चलता है टेंट हाउस का काम करना चाहते है उसके लिए सरकार रासी दे रही है आज से 20-25 साल पीछे मुड़ के देखिए तो याद किजेगा उसमें गावधियाद में कितना गाई गुरू बकरी मुर्गी हुआ करता था लेकिन आज की दिन में गाई गुरू बकरी मिलता का है सब का जगह मसिन ले लिया है बेल का जगह ट्रेक्टर ले लिया है भैस का जगह ट्रेक्टर ले लिया है तो कहां से गाई बकरी सब रहेगा और उसी में सब बड़ा बड़ा बेपारी लोग अपना बेपार करके पॉकेट भरने का काम कर रहा है और हमारे पुर्वाज लोग अपना पसुधन हमेशा बचा के रखता था और जिस घर में गाय हो, बकरी हो, मुर्गी हो जिस घर में पीने के लिए दूद हो, खाने के लिए मांस हो, मचली हो अगर बाड़ी में अगर तलाब है उसमें भी मचली है अगर घर में इतना कुछ खाने का है तो हमारे गाओं का बच्चा कमजोर पैदा होगा हम मान नहीं सकते आज इसलिए हम अपने प्रुवाजिव के परंपरा को भी जीवित रखना चाहते हैं इसलिए हम लोगों ने मुक्मंत्री पसुधन प्रारम किया है और इस बार जो भी जानवर पालिएगा वो इंसौरेंस के साथ आपका किसी भामारी में जानवर मर भी गया तो उसका पैसा पूरा का पूरा इंसौरेंस कमपनी देगी ये विवस्ता करके हम आपको दे रहें क्या दिक्खत रखने हैं बिर्सा हरित गराम योजना हम लोगों ने चलाया है जो लोगों का खेती बारी है दो चार भीगा जमीन है आज के दिन में आप मौसम को देख रहे हैं कैसी आख मिचोनी खेल रहा है जब जरुत होना है बारिस उसमें बारिस होता नहीं है जब बारिस नहीं होना होता है उसमे बदलाव हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है और हमारे जारखन के लोग मात्र गेहू धान उगा कर अपना जीवन यापन करते हैं इसलिए बारों मैना आग के लिए बिबस्ता हो फलदार ब्रिक्षाप अपना लगाना प्राराम करे आम का पेड़ लगाए पपिता का पेड़ लगाए कठल का पेड़ लगाए अमरूत का पेड़ लगाए सरीफा का पेड़ लगाए लीची का पेड़ लगाए और आज कल तो ऐसे ऐसे पेड़ा आने लगए है कि हर बरस फल देने वाला आप का पेड़ सबाने लगा एक साल दो साल के अंदर फल देने लगता है और आज आम बजार में कैसे रुपिया किलो मिलता जरा देखिए गरीब लोग खरिद नहीं सकता है लेकिन अगर वही गरीब अपने खेत में लगाएगा तो खाएगा भी और बचार में अच्छे दावों में बेच करके अपना घर परिवार भी चला सकता है तो इस तरीके से हमारे बुड़े बुजुर्ग लोगों को तो सब लोग पैंसन हमने देही दिया सरुजन पैंसन से सारे बुजुर्ग पहले गाओ देहात में एक दो लोगों को पैंसन मिलता था साथ बरस से अधिक लोगों को आप हमने कानून बनाया है कि साथ साल के उम्र का कोई भी वेक्ती बिना पैंसन का न रहे वो इसलिए कि इस राज में गरी भी इतना है कि लोग बिचारा अपना पैंसन कार्ट बनाते बनाते दलालों का इतना चक्कर कार जाता है और इतना खगा जाता है और भारत सरकार जो कानून बनाती है वो इस तरीके से बनाती है कि कुछ लोग ही उसके अंदर आपाते हैं बाकी लोग सड़कों पर भटकते हैं तो हम लोगोंने कानून बनाया और ये भारत में पहला ये राज है कि 60 साल से अधिक वाले सभी को पेंशन राजसरकार देती है जो हर साल 5 से 10 तारिक को मिलता आप लोग का घर का 60 बरस का कोई बुड़ा बुजूरुग बिना पेंशन का है बताए तो सब को पेंशन मिल रहा है बुड़ा बुजूरुग लोग को और बिद्वा महिला लोग शरकार कोटा फिक्स करती है और बोलता है 40 साल के उमर के अधिक वाले कोई हम पेंशन देंगे बिद्वा पेंशन अरे बिद्वा तो कब हो जाएगा कोई नहीं सकता साधी होने के 5 महने के बाद भी हो सकता है पांच साल के बाद भी हो सकता है, पचास साल के बाद भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, आज हमने वो सारी सिमाए छोड़ कर, जिस दिन से कोई बिद्वा हो जाएंगी, उसी दिन से उसको पैंसन मिलेगा, और जितना बिद्वा महिला इस राज में है, सब को पैंसन मिलेगा ये कानूरनम बना दी तो इस तरीके से कही चीज़े अभी गावालों को सो यूनिट बिजली भी हम मुप्त दे रहे अब आपके बाते पर पड़ा क्या आप बढ़ियां से महनत किजे काम किजे और कमाईए खाईए बच्चों का भोईज बनाईए अबस्क्राइए